अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे ही होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल फ़्लाइट अपडेट के बारे में। बहुत से भाइयों का सवाल था इंडिया से सऊदी के लिए Air Bubble Flight कब से स्टार्ट होने वाला है, सऊदी की गवर्नमेंट ने फ़्लाइट को सस्पेंड किया है, ये कितने दिन के लिए सस्पेंड किया है, जो लोग दुबई में फंसे हैं वो कब तक आ सकते हैं, या जो सऊदी आना चाहते हैं इंडिया से जिसका न्यू वीज़ा है क्या उसका वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा, वो लोग दोबारा आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं। जो लोग इस वक्त सऊदी से इंडिया जाना चाहते हैं क्या उसे PCR TEST ज़रूरी है या नहीं है, और जाने के लिए तवक्कलना क्या लाजिम है या नहीं है। आज की इसी टॉपिक के ऊपर आप लोगों के साथ बात करने वाला हूं, तो आप लोग मेरे साथ लाइन पे बने रहिए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लोग सऊदी से इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश छुट्टी जाना चाहते हैं उनके लिए। उनका सवाल है क्या PCR TEST ज़रूरी है या नहीं है। जैसे कि आप लोगों को भी मालूम है सऊदी की गवर्नमेंट ने तवक्कलना और अबशर लाजिम कर दिया है। अगर आपके पास तवक्कलना नहीं है तो आप सऊदी छोड़ के किसी भी कंट्री में नहीं जा सकते हैं, जाने के लिए तवक्कलना ज़रूरी है। अगर आपने अबशर अभी तक रजिस्टर्ड नहीं किया है तो जाके रजिस्टर्ड कर लीजिए। अगर आपको मशीन नहीं मिल रहा है तो कोशिश कीजिए जो आपके आसपास में यार दोस्त है आप उनके अबशर आईडी में जाके आप अपना मोबाइल नंबर, इकामा नंबर, डेट ऑफ बर्थ डाल के सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद आप तवक्कलना डाउनलोड करके आप लॉगिन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। पहले थोड़ा मुश्किल था, अब सऊदी की गवर्नमेंट ने ये नया फीचर दे दिया है, इससे बहुत फ़ायदा मिल जाएगा। अगर आप PCR TEST करा करके आप लखनऊ या दिल्ली, मुंबई आप कहीं भी जाते हैं तो इस PCR TEST का कोई मायने नहीं है। अगर आप सऊदी अरबिया में PCR TEST करा भी लेते हैं और ये टेस्ट की सर्टिफिकेट आप दिल्ली या मुंबई कहीं भी आप लेकर के जाते हैं तो फिर भी आपका टेस्ट वहाँ पे होगा। इस टेस्ट का कोई वैल्यू नहीं है, अब इसको नहीं मान रहे। पहले इनकी वैल्यू था, अभी कोई वैल्यू नहीं है। तो आप कोशिश कीजिए इस वक्त अगर जा रहे हैं तो कोई PCR TEST कराने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल डायरेक्ट जा सकते हैं। वहाँ एक छोटी सी फॉर्मेलिटी होगा, फॉर्मेलिटी कंप्लीट करने के बाद वो आपको छोड़ दिया जाएगा घर जाने के लिए। तो आप पैसे इस वक्त वेस्ट करके आपको कोई फ़ायदा नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं इंडिया से सऊदी के लिए Air Bubble Flight के बारे में। बहुत से भाइयों का सवाल था कि इंडिया से सऊदी आना है, Air Bubble Flight कब से स्टार्ट होगा, मेरा वीज़ा वैलिड है और इकामा वैलिड है। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि कई बार मीटिंग हुआ और Air Bubble Flight अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ। सऊदी की गवर्नमेंट ने फाइनली 10 दिन के लिए यहाँ पे लॉकडाउन लगा दिया है कि अगर आप आना चाहते हैं इस टाइम पे सऊदी तो आप बांग्लादेश जा सकते हैं, वहाँ से आप टिकट लेके आ सकते हैं या कतर जा कर के आप आ सकते हैं। बीच में भी ऐसा हुआ था कि आज जैसे कि आप लोगों को भी मालूम है 31 मार्च तक के लिए सऊदी की गवर्नमेंट ने फ़्लाइट को सस्पेंड कर दिया था। फिर भी जो लोग कतर से या दुबई से आ रहे थे वो बिल्कुल सऊदी में इंटर कर रहे थे। अगर आप दुबई से या कतर से या बांग्लादेश से आप कहीं से भी आना चाहते हैं तो आप लोग थोड़ा वेट कीजिए, देखते हैं, बहुत जल्द उम्मीद है कि यह फ़्लाइट फिर से चालू हो जाएगा। जो फ़्लाइट को सस्पेंड किया गया है 17 मई तक के लिए सस्पेंड है कि 17 मई के बाद नॉर्मल फ़्लाइट स्टार्ट होगा।
जो दुबई से आना चाहते हैं या कतर से, उनके लिए तो ये फ़्लाइट खुल जाएगा। वो लोग अगर आना चाहते हैं तो वह बिल्कुल आ सकते हैं। तो आप थोड़ा वेट कीजिए, ये जैसे ही माहौल ठीक होगा उसके बाद आप बिल्कुल आ सकते हैं। मेरा जो तजुर्बा या मेरा जो उम्मीद लग रहा है कि फरवरी के लास्ट तक में हो सकता है कि नॉर्मल भी हो जाए और जो आना चाहते हैं वो वाया दुबई या वाया कतर होते हुए सऊदी में इंटर कर सकते हैं। बहुत से भाइयों का सवाल था कि जिनका न्यू वीज़ा है, जिसका वीज़ा स्टैंप हो गया है, क्या उसका वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा या नहीं होगा। मैं आपको बता देना चाहूँगा, अगर आपका वीज़ा स्टैंप हो गया है तो आपका वीज़ा एक्सपायर नहीं होगा। किसी ने अगर आपको वीज़ा निकाल के दिया है तो उसे वर्कर की ज़रूरत है, वो आपको मंगवाएगा। यहाँ की इस वक्त हालात ठीक नहीं है, इस वजह से जितने भी ऑफिस है सारे ऑफिस बंद पड़े हैं, इसलिए आप नहीं आ पा रहे हो। जब ऑफिस खुलेंगे तो आपका वीज़ा अपडेट हो जाएगा, आपका वीज़ा एक्सपायर नहीं होगा। अगर कफिल या कंपनी को ज़रूरत नहीं होगा तो वो वीज़ा कैंसिल कर सकता है, वो एक अलग मैटर है। आप जिससे भी वीज़ा लिए हैं किसी कंपनी या यार दोस्त से, तो आप उससे कांटेक्ट बनाए रखिए, उससे आपका बहुत फ़ायदा होगा, तसल्ली मिलेगा कि हाँ उसे वर्कर की ज़रूरत है, जब फ़्लाइट चालू होगा तो उसके बाद हम आ सकते हैं। बहुत से भाइयों का सवाल था कि इंडिया से मुझे आना है गल्फ़ में, कौन कौन सी कंट्री के लिए फ़्लाइट चालू है। तो मैं आपको बता देना चाहूँगा, कुवैत में भी इस वक्त लॉकडाउन लगा हुआ है, सऊदी में भी लगा है और कतर में इस वक्त नहीं लगा है, ओमान में भी लगा है। तो इस वक्त आप किसी भी कंट्री में जाते हैं तो ज़्यादातर लॉकडाउन लगा हुआ है, तो आप कहीं भी नहीं जा सकते हैं, किसी भी कंट्री के लिए नहीं। तो आप बिल्कुल वेट कीजिए और जब ये माहौल ठीक होगा तो उसके बाद ही आप किसी भी कंट्री में जा सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जब फ़्लाइट इस वक्त बंद है तो आप किसी भी एजेंट को या किसी भी कंपनी में आप अपना पासपोर्ट या पैसा जमा मत कीजिए, आपका पैसा डूब जाएगा। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। जब माहौल ठीक होगा तो उसके बाद आप बिल्कुल बहुत ही आसानी से आ सकते हैं। इस वक्त एक साल से सऊदी से जितने भी लोग जा रहे हैं छुट्टी पे जा रहे हैं और वापसी अभी तक नहीं हुआ। और जब यह माहौल ठीक होगा तो सऊदी में वर्कर का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगा, तो आप बिल्कुल आसानी से आ सकते हैं। आज का ये दो तीन अपडेट था, तो मैं चाहूँ कि आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा अगर कोई सुझाव हो तो। तो मिलते हैं आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।